Hello ji, welcome back to my channel. आशा करती हूँ आप सब ठीक होंगे और ठीक ही रहें। यहाँ पे देखिए भैया है मेरे से छोटा, ये माता रानी के लेके आया है फ्लावर वगैरह। तो यहाँ पे ये है वो परफ्यूम आती है, वो भी छिड़क दी है इसके ऊपर। तो ये देख रहे हैं इसको लगा के।
मैगी बना रही हूँ बच्चों के लिए, जो आज काफ़ी।
और ये आटा मैगी है, तो ये इतनी नुकसान नहीं करती है और बहुत टेस्टी भी बहुत लगती है। तो मैं सारी सब्जियाँ डाल के बनाई हूँ, मटर गाजर सब कुछ।
देखिए गरम गरम मैगी बन के तैयार है। लीजिए फ्रेंड्स, आप भी खा लीजिए मैगी। किस किस को पसंद है मैगी बताना। और यहाँ पे देखिए फटाफट बन जाने वाली रेसिपी है ये। और अभी देखिए दिन में मूली खाने की इच्छा हो गई तो मैं मूली खा रही हूँ नमक लगा के, जो बहुत अच्छी लगती है। आप भी खा लीजिए।
और यहाँ पे जो थोड़े बहुत लड्डू बचे हुए थे मेरे पास तिल के, तो बच्चों की जब भी इच्छा होती है, मेरी भी जब भी कोई इच्छा होती है खाने की तो ले लेते हैं। तो मैं सामने ही रख देती हूँ रसोई में, तो जब भी किसी की भी इच्छा होती है तो वो निकाल के ले लेता है और अच्छे लगते हैं अभी तो। और ये है कॉर्नफ्लेक्स का पैकेट मंगवाई हूँ मैं, तो बड़ा वाला ही मंगवाई हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हो मैं इसको डाल के रखूँगी, क्योंकि सुबह नाश्ते में जब जल्दीबाजी में नाश्ता नहीं बन पाता है तो मैं बच्चों को दूध में डाल के दे देती हूँ और मैं भी ले लेती हूँ कभी-कभी। और बहुत अच्छा नाश्ता होता है और अच्छा भी लगता है, इसका टेस्ट भी बहुत बहुत ही अच्छा होता है। और एक नाश्ते की जैसे वो हो जाता है कॉर्नफ्लेक्स है ये, तो ये ज़रूर रखने चाहिए ताकि जब भी सुबह नाश्ता नहीं हो तो ले सकते हैं। और ये है चाय, जो ये वाली मैं यूज़ में लेती हूँ। तो आज चाय पत्ती भी ख़त्म हो रही थी तो वो मैं डाल दूँगी। ये मिठाई रखी हुई थी तो इनको भी मैं अभी इतनी सर्दी नहीं है कि फ्रिज में रखूँ। और उधर चावल भी पक रहे हैं मेरे, तो सारा सामान मैं डाल के और साथ के साथ फ्रिज भी साफ़ कर रही हूँ आज गर्म पानी से। और यहाँ पे रसगुल्ले लेके आए हैं, तो शाम की टाइम है जो इसको पैकिंग खोल रहे हैं। तो ये है नमकीन का पैकेट है, इसी के अंदर ऐसे इसमें पैकिंग आती है ऐसे कैसे। तो ये नमकीन है और ये बीकानेर के हैं जो काफ़ी मतलब फेमस है और टेस्ट भी अलग होता है, अच्छा लग, अच्छे लगते हैं। और इनमें ना इतना रस निकालते हैं ना तो ज़्यादा नहीं निकलता है, बहुत कम निकलता है। मैं तो फिर भी जितना भी होता है ना वो निकाल के ही फिर खाती हूँ, मैं इसे नहीं खाती हूँ। और वैसे किसी को ऐसे पसंद है रस वाले।
कर रहे हो अम्मा?
और सर्दी।
बहुत ज़्यादा हो रही है।
और अभी सुबह शाम हल्की फुल्की सर्दी है, वैसे दिन में तो बिल्कुल भी सर्दी नहीं रहती है, लेकिन सुबह शाम तो रहती ही है। तो यहाँ पे मैं साथ ही साथ बर्तन भी सारे साफ़ करके वॉश कर दी। और बर्तन धोने के बाद ना हाथों में थोड़ी स्मेल सी रह, हो जाती रहती है तो मैं हाथ वाथ धो के सारी सफ़ाई करके शाम की और रख दी। ये बर्तन जो भी है ना, ये दिन के बर्तन थे और अब मैं खाना बनाने की तैयारी करूँगी। तो यहाँ पे है जो शाम को सब्ज़ी लेकर आए हैं। तो मैं इधर सब्ज़ी बना रही थी और सब्ज़ी बाद में लेके आए थे। तो यहाँ पे खाना खाली कर रहा है सब्ज़ी को धोने के लिए। तो मैं बाद में धोऊँगी और इधर सब्ज़ी की तैयारी कर रही हूँ। तो मैं दाना मेथी जो होती है ना, उसका सब्ज़ी बना रही हूँ, मसाला बनाई हूँ और उसके अंदर उबली हुई दाना मेथी डाल दी मसाला बनाने के बाद। और मेरे चैनल पे ऑलरेडी डली हुई है, काफ़ी बार मैं सब्ज़ी बनाई हूँ जब बता रखी हूँ। तो यहाँ पे देखिए ये लिक्विड सब्ज़ी बनाते हैं पतली वाली तो उसके
करनी माता का प्रसाद है हलवा, जो इस दोने में आया था। ये दोने मुझे बहुत अच्छे लगते हैं पत्ते वाले। और ये इसमें मैं गरम कर रही हूँ प्लेट में दिमाग लगा के। चम्मच।
तो मैं इसको गरम कर रही हूँ धीरे धीरे। तो कोयले की सिगड़ी जो होती है ना, उस पर गर्म कर रही थी मैं तो
ये सबको प्रसाद खिला रही हूँ एक एक चम्मच।
ये कर
प्रसाद खा लो। और इधर सब्ज़ी भी बन रही है हमारी।
और इधर साथ के साथ मैं रोटी भी सेक रही हूँ तो सब्ज़ी बन गई थी इसी पे और फिर मैं इसी पे रोटी बना रही हूँ और बहुत अच्छी रोटी बनती है इस पे भी, सिगड़ी पे भी। चूल्हे की जैसा ही टेस्ट।
अभी देखिए मेथी की सब्ज़ी बच गई है और सब हम खाना खा लिए बहुत अच्छी सब्ज़ी बनी थी, है ना? अच्छी लगी ना कानू? और बच्चे भी खा लेते हैं, बहुत अच्छी लगती है और इस सेहत के लिए अच्छी रहती है। और मेरी ये क्या है, चैनल पे डली हुई है पहले तो मैं इसलिए पूरा वीडियो नहीं बता पाई। और हम खाने और हमारे बर्तन देख सकते हो आप कितने बर्तन रखे हुए हैं, इनको मैं।
और ये जो खाना वाना खा के हम आरती करें माता रानी की, उसके बाद में जो लाइट चली गई थी, सारा काम करने के बाद ही गई थी वैसे तो। तो इसके अंदर देखिए मैं ये अभी लेके आई हूँ तो इसको आप वो बोल सकते हो। और इसके अंदर सेल वाली लाइट रख रखी थी और वैसे जो मोम आती है वो भी रख सकते हैं इसके अंदर और काफ़ी अच्छा सी प्रीटी सा लगता है ये और देखिए कितना प्यारा लगता है, इसको कहीं भी हैंग कर सकते हैं अपन।